जब हम कहते हैं क्रिश्ण, वो जो हैं उसका मूल तत्व, वो एक ऐसे बच्चे हैं जिने समभालना मुश्किल है, बेहट शरार्ती, एक मोहग बासुरी वादक, एक सुन्दर नर्तक, एक समोहग प्रेमी, एक बहादुर योध्धा, अपने दुश्मनों के निर्मम सनहारक, एक ऐसा इंसान, जिसने हर घर में एक टूटा दिल छोड़ा, एक चतुर राजनेता, और राजा बनाने वाले, एक संपूर्ण सज्जन, सबसे उँची कोटी के योगी, और सबसे रंगीले अफ़तार, कृष्ण को अलग-अलग लोगों ने कई अलग-अलग तरीकों से देखा, समझा और अनुभव किया है, दुर्योधन के शब्दों में, वो एक मुस्कुराता हुआ बदमाश है, अगर कभी कोई ऐसा इनसान हुआ हो तो, वो खा सकता है, पी सकता है, गा सकता है, नाच सकता है, प्यार कर सकता है, लड़ सकता है, बूड़िये औरतों के साथ गपशप कर सकता है, छोटे बच्चों के साथ खेल सकता है कौन कहता है कि वो भगवान है, ये दुरियोधन का नजरिया है शकुनी का कहना है, चलो मान लेते हैं कि वो भगवान है, तो क्या, भगवान करी क्या सकता है भगवान केवल उन भक्तों को खुश कर सकता है जो उसे खुश करते हैं उसे भगवान होने तो मुझे वो पसंद नहीं है और जो आपको पसंद नहीं है आपको उसकी तारीफ करनी चाहिए यही चाला की है राधे उनके बच्पन की प्रेमे का एक दूद वाली गांव की एक साधारन सी महिला लेकिन अपने जबरदस्त प्रेम और भक्ती के कारण वो इतनी बड़ी हो गई है कि आज आप राधे के बिना क्रिश्न की बात नहीं कर सकते हम क्रिश्न राधे नहीं कहते हम राधे क्रिश्न कहते हैं वो कहती हैं क्रिश्न मेरे साथ है वो हमेशा मेरे साथ है वो चाहे जहां भी हूँ वो चाहे जिस किसी के भी साथ हो वो फिर भी मेरे साथ है ये उनका अनुभव है वेंतिया एक युवक जो गरूर राज का सबसे बड़ा बेटा था और गुमन तक के पाहडों पर रहता था एक जबरदस्त नौजवान पर एक बिमारी ने उसे पूरी तरह से अपंग कर दिया था कृष्ण से मिलने के बाद इस अपंग नौजवान ने उनकी मदद से चलना शुरू कर दिया तो वेंतिया ने कहा वो भगवान है वो भगवान है वो भगवान है अक्रूर अक्रूर कृष्ण के एक चाचा एक बुद्धिमान और संत जैसे इंसान उन्होंने कृष्ण के बारे में अपने अनुभव को इस तरह से व्यक्त किया क्रिश्ण जब मैं उससे देखता हूँ ये विचित्र युवा लड़का तो मुझे उसके चारों और सूरज, चंद्रमा और साथ सितारे घूमते हुए दिखते हैं जब वो बोलता है तो ऐसा लगता है जैसे अनंद की आवाज बोल रही है वही आस्रा है अगर इस दुन्या में उम्मीद और आस्रा है तो वही वो आस्रा है शिखंडी एक पीडित इंसान चूंकि वो अपने भीतर एक तरह की अवस्था में फसा हुआ था अपने बच्पन से ही वो एक ऐसी आत्मा रहा है जिसने बहुत अत्याचार सहा है तो शिखंडी ने कहा कृष्ण ने मुझे कभी उमीद नहीं दी लिकिन जब वो मौजूद होते हैं तो उमीद की बयार हर किसी को छूती है मैं इस तरह लगातार बोल सकता हूँ अलग-अलग लोगों ने उनके अलग-अलग पहलूओं को देखा कुछ के लिए वो भगवान हैं कुछ के लिए वो एक बदमाश हैं कुछ के लिए वो एक प्रेमी हैं कुछ के लिए वो एक वद्धा हैं उनके कई रूप हैं अगर हम उस सत्व का स्वाज चकना चाहते हैं जिसे हम कृष्ण कहते हैं जिस चेतना को हम कृष्ण कहते हैं अगर हम चाहते हैं कि वो हमें छुए तो हमें लीला की जरूरत है हम यहाँ लीला के लिए आए हैं लीला का मतलब ये उनका मार्ग है जो जीवन को एक खेल की तरह जीते हैं ये गंभीर लोगों के लिए नहीं है आप हैं क्या? क्योंकि जब मैं जीवन को खेल की तरह जीने की बात करता हूँ हम यहां सिर्फ खेलने के लिए नहीं आए हैं हम यहां जीवन के सबसे गहन और सबसे गंभीर पहलू की खोच के लिए आए हैं लेकिन खेल की भावना के साथ एक खेल की तरह वरना कृष्ण यहां नहीं होंगे दुनिया की विशाल आबादी जीवन के सबसे गहरे आयामों से चूग गई है और इसका कारण ये है कि वो नहीं जानते कि खेल की भावना में कैसे रहना है अगर आप इस मार्ग में खेल की भावना के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं अगर आप खेल खेलना चाहते हैं तो आपको एक प्यार से भरा दिल एक आनंदित मन और एक जोश से भरा शरीर चाहिए वरना लीला नहीं हो सकती झाल आपको एक एक जड़ हैं